जिन सासन का अध्भूद गरंथ यानि कल्प सुत्र जिन सासन का स्रेष्ट गरंथ यानि कल्प सुत्र जिन सासन का महान गरंथ यानि कल्प सुत्र कहा जाता है कि क्रिष्टियन को पुछा जाए क्रिष्टी लोगों को पुछा जाए इसाइल लोगों को पुछा जाए कि तुमारे धर्म का सिर्मोर गरंथ कौनसा है तो एक आवाज से कहेंगे कि हमारे धर्म का सिर्मोर गरंथ बाइबिल है मुसलिम लोगों को पुछा जाए कि तुमारे धर्म का सिर्मोर गरंथ कौनसा है एक आवाज निकलेगी हमारे धर्म का स्रेष्ट गरंथ कुरान है हिंदू लोगों को पुछा जाए कि भाई तुमारे धर्म का स्रेष्ट गरंथ कौन सा है कौन सा ऐसा गरंथ है जो स्रेष्टता की पराकास्टा पर है और हिंदू को यदि पुछा जाए तो आपको जवाब बिलेगा कि भगवद गीता जो है वो अधूत है जवरजस्त है वेदों का सार उसके अंदर समाहित है पुरानों का सार उसके अंदर समाहित है और इसलिए भगवद गीता को स्रेश्ट गरंथ माना गया है मैं आपको कहना चाता हूँ कि जीवन में समझ ली तो कई बार आपको यह मैसूस होगा कि अन्य धर्मों के पार जो सास्त्र है जितना साहित्य है उससे कई गुना ज्यादा सास्त्र और कई गुना ज्यादा साहित्य हमारे भीतर है, हमारे पास है लेकिन हमारे हज्जारों ग्रंथों वो हज्जारों ग्रंथों के भीतर भी यदि पूछा जाए को सर्वस्रेष्ट ग्रंथ कौनसा तो क्या आप जवाब देना है भाई कौनसा ग्रंथ है अबाद नहीं आई कौनसा ग्रंथ है कल्पसुत्र महा ग्रंथ पूछा जाये कि हमारे हैं पे अनेक ग्रंत अनेक आगम है अनेक सास्त्र है कलिकाल सरवगनी हेम चंद्राचारे जी महराज रे सारे तीन करोड लोग की रचना करी अनेक सास्त्रों को बनाया अनेक धर्म ग्रंतों को बनाया याकिनी महत्तरा सुनु परम्पुज्य आचारे भगंधरी बद्रसुरिषवर्जी महाराज साम ने 445 गरंथ की रचना करी जिन सासन में अने एक गरंथ है अने एक सास्त्रा अने धर्मगरंथ है और एक-एक गरंथ ऐसे है जो आपके जीवन को परिवर्तित कर दे एक एक गरंथ ऐसे है जो आपके जीवन को बदल दे एक एक गरंथ ऐसे है जो आपके जीवन की काया पलट कर दे लेकिन फिर भी सभी गरंथों में अधी सीरमोर किसी को कहा जाए सभी गरंथों में स्रेष्ट किसी को कहा जाए तो वो और कोई नहीं, लेकिन ये कल्पसुत्र महाग्रंद है समझ लेना कान खोल कर और कल्पसुत्र स्रेष्ट क्यों है क्योंकि ये कल्पसुत्र जीवन में हमें अधुद ऐसी बातें सिखाता है जो हम कल्पना नहीं कर सका कल्प सुत्र श्रेष्ट क्यूं है हमारे लिए बहतर क्यूं है हमारे जिनसासन का सर्व श्रेष्ट गरंथ क्यूं है हमारे जिनसासन का सर्व श्रेष्ट गरंथ क्यूं है क्यूं कि कल्प सुत्र के भीतर अनेक बाते हैं ऐसी बाते जो हमारे जीवन को बदल दे ऐसी बाते ज संसार में आर्ट ओफ लिविंग सिखाने वाले कई ग्रंध है लेकिन आर्ट ओफ लविंग सिखाने वाला यदी कोई ग्रंध है तो एक कल्प सुत्र है आर्ट ओफ लविंग प्रेम की पराकास्टा क्या हो सकती है करुणा की पराकास्टा क्या हो सकती है दया की पराकाष्टा क्या हो सकती है लेट गो नेचर की पराकाष्टा क्या हो सकती है किसी के परती अच्छा भाव भाने की पराकाष्टा क्या हो सकती है मैत्री भाव की पराकाष्टा क्या हो सकती है कारुन्य भाव की पराकाष्टा क्या हो सकती है यदि कोई सिखाता है तो एक कलपसुत्र वहां गरंथ सिखाता है आर्ट ओफ लिविंग सिखाने वाले संसार में कई गरंथ है लेकिन आर्ट ओफ लविंग सिखाने वाला यदि कोई गरंथ है तो एक कलपसुत्र है यह प्रेम करने की कला सिखाता है आप आठ प्रवचनों को देखिए एक-एक प्रवचनों में से आपको एक-एक ऐसी चीज मिलेगी जो आपको यह संदेश देगा जो आपको यह सिखाएगा कि प्रेम करते चलो और मैं तो कई बार कहता हूँ कि अध्यात्म जगत का प्रारंभ भी प्रेम से होता है और अध्यात्म जगत की पराकास्टा भी प्रेम से ही होती है और अध्यात्म जगत की परिपुर्णता भी प्रेम से ही होती है बिना प्रेम के कुछ भी नहीं है और इसलिए तो हमारे आँ लिखा गया तब तक आप संसार में कुछ भी नहीं पड़ पाए और इसलिए हमारे लिखा गया कि पोथी पड़ पड़ जगमु आ पंडित भयान कोई धाई अक्सर प्रेम के पढ़े सो पंडित हो और ये प्रेम की परिभासा सिखाने वाला यदि कोई ग्रंत है तो ये कलपसुत्र है कल्प सुत्र शिखाता है कि जीवन में प्रेम होना चाहिए आपको यदि कल्यार के मार्ग पर चलना है आपको यदि सद गती प्राप्त करनी है आपको यदि समाधी प्राप्त करनी है आपको परंपरा से परंगती प्राप्त करनी है आपको ये संसार में बैठे-बैठे स्वर्ग का अनुभाव करना है आपको सुखकी उपलब्धी करनी है आपको आस-पास के लोगों के साथ अच्छा व्यवहार बनाना है हर चीज के भीतर एक ही ताकत आपके पास चाहिए प्रेम की ताकत जिसके भीतर प्रेम की ताकात है उसका जीवन अद्भूत बन जाता है जिसके भीतर प्रेम की ताकात है उसका जीवन जबर्यस्त बन जाता है और ये कल्पसुत्र महागरंध हमें क्या सिखाता है प्रेम की ताकात सिखाता है आर्ट अफ लविंग आर्ट ओफ लिविंग सिखाने वाले संसार में बहुत है लेकिन आर्ट ओफ लविंग यदि सिखाने की बात आए तो परमात्मा महवीर को याद करना पड़े परमात्मा की करुणा को याद करना पड़े परमात्मा के जीवन को याद करना पड़े परमात्मा के उपर आये वो पसरगों को याद करना पड़े चाहे कुछ भी हो गया लेकिन जीवन में प्रेम को उन्होंने कभी नहीं चोड़ा आठाठ प्रवचन प्रतन प्रवचन में जो बात आती है मेग कुमार की वो मिग कुमार की बात से प्रेम का संदेश दिया गया है क्यों ये गरंत अधुत है, क्यों ये गरंत श्रेष्ट है, क्यों ये गरंत जबर ज़स्त है क्योंकि ये गरंत प्रेम की कला सिखाता है, जीने की कला सिखाने वाले संसार में बहुत है लेकिन प्रेम की कला सिखनी हो तो प्रभू महवीर के सरण में आना पड़े और कोई रास्ता नहीं है संसार को अहिंसा का मार्ग दिखाने वाले परमात्मा महवीर थे संसार को करुणा की परिभासा सिखाने वाले परमात्मा महवीर थे संसार को दया का गुन दिखाने वाले परमात्मा महवीर थे संसार को प्रेम के मार्ग पर आगे चलने का संदेश देने वाले परमात्मा महवीर थे और ऐसे परमात्मा महवीर के सरण में आये बिना आप प्रेम की परिभासा नहीं सिख सकते सायद आपको और कुछ सिखना हो और कहीं चले जाओ लेकिन प्रेम की परिभासा सिखनी है तो प्रभु मावीर के सरण में आना पड़ेगा करुना क्या होती है सिखना है तो प्रभु मावीर के सरण में आना पड़ेगा बिना उनकी सरण में आये आप प्रेम और करुणा और दया को नहीं सीख सकते और ये भद्रभाव स्वामी महराज ने अधूत रचना करी कलपसुत्र आर्ट ओफ लविंग प्रथम प्रवचर में मेग कुमार की बात बता करके ये साबित किया कि मिना प्रेम के कुछ भी तो नहीं हो सकता एक खरगोष को बचाने के लिए एक छोटे से जीव को बचाने के लिए अपने प्राणों की आहूती दे देनी यही तो प्रेम की पराकास्टा है और क्या हो सकता है आज का आदमी इतना स्वार्थी बन गया है इतना बेकार बन गया है कि अपने जहुजीवों की रक्सा के लिए वो दूसरों के प्राणों की आहुती ले लेता है लेकिन हमारे कलप सुत्र महराज ये बताते हैं कि हमारी रक्सा नहीं दूसरों की रक्सा करनी आवस्यक मेग कुमार के नाम से संदेश दिया आर्ट ओफ लविंग प्रेम की पराकास था दूसरे प्रवचन में परमात्मा के 27 भोव की बात करी और कहा कि समझ ले ना यदि तेरे जीवन में प्रेम नहीं है तो तेरी भी ऐसी भोव परमपरा हो सकती है तेरे भी ऐसी भोव परमपरा आगे बढ़ सकती है और दूसरे प्रवचन के माध्यम से 27 भोव की परमपरा के माध्यम से हमें सिखाया हमें मार्ग दिखाया कि नैसार के भोव में नैसार के जीवर में जब तक उसके भीतर एक साधू के प्रती प्रेम का भाव नहीं होता तो उसको सम्यक्त्व की प्राप्ति नहीं होती और सम्यक्त्व की प्राप्ति नहीं होती तो वो जीवर में कुछ कर नहीं पाता प्रवु महवीर बन नहीं पाता समझना हर तिर्थंकर परमात्मा प्रेम की भावना व्यक्तर करते है वो तो ठीक है लेगिन परमात्मा महावीर के specific बात की जाए परमात्मा महावीर के जीवन को देखा जाए तो उनके भीतर भी परिवर्तन की सुरुआत कहां से हुई प्रेम से हुई यदि नैसार के भों में वो प्रेम की पराकाष्टा नहीं आती साधू को बुलाते नहीं, उनका वेट नहीं करते उनको गोच्री नहीं बहराते, उनको छोड़ने के लिए नहीं जाते साधू नमस्कार माहमंत्र नहीं देते, सम्यक दर्सन की प्राप्ति नहीं होती तो नैसार मावीर नहीं बन पाते है और इसलिए भद्र बहु स्वामी महराजने में सिखाया कि जीवन में समद लेना कल्पसुत्र सर्वस्रेष्ट क्यों है? क्योंकि वो प्रेम की ताकात सिखाता है जीवन के बाकी के गरंत जीने की कला सिखाते हैं कल्पसुत्र प्रेम की कला सिखाता है आर्ट अफ लिविंग बाकी सभी गरंतों में है लेकिन आर्ट अफ लविंग आपको सिखना है तो कल्पसुत्र की स्रण में आना पड़ेगा प्रतम प्रवचन में मेग कुमार की बात द्वीतिय प्रवचन में परमात्मा के 27 भवों की पात और खासकर नैसार के भव में प्रेम की बात तुरूतिय प्रवचन में जब प्रभू माता के घर्व में आये तो क्या हुआ तो कि प्रभू के पिता के मन में भी प्रेम की भावना प्रगत हुए समझना आप अभी तक प्रभु का जन्मा नहीं हुआ अभी तो माता के घर्म में ही आये है लेकिन जैसे ही माता के घर्म में आये और प्रभु के पिता जो क्षत्रियत थे जो जबर्जस्त प्रभाव साली थे उनके मन में शिद्धार्ध राजा के मन में भाव जगे कि मैं सभी को दान दू मैं सभी बंदियों को छोड़ दू सभी की सजा माफ कर दू मेरे दरवाजे पर जो भी आये उसको कुछ न कुछ दक्सिना दे दू मेरे पास जो भी हाथ फेलाये उसकी जोली भर दू ये ताकात प्रेम की कब आई जब प्रभू माता के घर्व में आये तब ये ताकात प्रेम की खड़ी हुई और इसलिए भद्रभाव स्वामी महराज ने तीसरे प्रवचिन के माध्यम समय सिखाया आर्ट अफ लवी कहा कि जैसे ही परमात्मा समीब जाते है प्रेम की ताकात बढ़ जाती है मैं आपसे कहना चाता हू जीवर में प्रेम की ताकात बढ़ानी है तो प्रभू के समीब रहो प्रभू से जितना दूर रहोगे गुरू से जितना दूर रहोगे उतनी द्वेश की ताकात बढ़ती जाएगी और गुरु के जितना समीप रहोगे उतनी प्रेम की ताकात बढ़ती जाएगा कलपसुत्रकार जीवर में प्रेम की ताकात सिखा रहे है कलपसुत्र सर्वस्रेष्ट गरंथ इसलिए है क्योंकि आर्ट ओफ लविंग इसमें सिखाया जाता है आर्ट ओफ लविंग वाले बहुत है जिनने की कला सिखाने वाले गरंथ बहुत है लेकिन प्रेम की कला सिखाने वाला गरंथ है एक मातर कलपसुत्र इसलिए जहिनों का सरवस्रेष्ट और सिर्मोर गरंथ कल्पसुत्र कहा गया और मैं आपसे कहना चाहता हूं कि जीवन में आपको भी प्रेम प्राप्त करना है आपको भी प्रेम बाटना है आपको भी प्रेम देना है आपको भी जीवन प्रेम में बनाना है आपके भीतर भी करुणा को प्रगट करना है तो निश्च तर पर और गुरू के समिप रहोगे उतना प्रेम आपके भीतर प्रगट होगा और जितना उनसे दूर जाओगे संसार के समिप रहोगे उतना दुवेस आपके भीतर प्रगट होगा बराबर समझ लेना जैसे ही माता के घर्ब में आये परमात्मा सुधार्त महराजा की परिकल्पनाय बदल गई उनको मन होता था किसी को कुछ दे दो, किसी को कुछ अरपन कर दो, किसी की सजा माफ कर दो, किसी को छोड़ दो ये सब क्यों हुआ? क्योंकि परमात्मा समीप आए, हमें परमात्मा के समीप जाना है चतुर्थ प्रवचन में प्रभू के जन्म की बधाई साते नरके थया जवाडा थावर ने पड़ उपकारी सकी आज अनोपम दीवाड कहा है कि जब परमात्मा का जर्म होता है तो प्रेम की पराकास्टा हो जाती है साथो साथ नर्क जहां नितांत अंदकार है गोर अंदकार है और कुछ वाँ पहन वो एक प्रकास का अक्षण के लिए भी तरस्त है उनको होता है कि एक प्रकास का अक्षण भी यदि देखने मिल जाए तो हमारा जीवन साल्थको जाए जहां मितांत अंदकार है जहां घोर अंदकार है महां उन लोगों को भी नरक के जीवों को भी कही न कही सांती की अनुभूती होती है ये क्यों होती है क्योंकि प्रेम की पराकास्ता है प्रभू के जीवें में प्रभू का जन्म होता है तो क्या प्रेम की पराकास्ता होती है जीवों के रदे में क्या प्रेम की भावना जगती है जीवों के रदे में क्या प्रेम की ताकात खड़ी होती है ये चोथे प्रवचन में सिखाया पांच में प्रवचन में तो प्रेम की पराकास्ता आ गई पांच में प्रवचन में तो करूना की पराकास्ता है हम पढ़ते पढ़ते ठक जाए और आप सुनते सुनते ठक जाओ इतने उपसर्ग प्रभू के उपर साड़े बारा साल के दोरान में समझना हम पढ़ते पढ़ते थक जाए और आप सुनते सुनते थक जाओ कितने उपसर्ग जब हम पढ़ते पढ़ते और सुनते सुनते थक जाते हो तब जिनके जीवर में उपसर का घटित हुए होगे उनका क्या हुआ होगा लेकिन फिर भी ये प्रभू थे ये प्रभू महवीर थे और महवीर के पास प्रेम न मिले तो कहां मिले महवीर के पास करुणा न मिले तो कहां मिले मावीर के पास दया का भाव ना मिले तो कहां मिले मावीर के पास जाकर के प्रेम ना आदमी पाया तो कहां पाएगा जो प्रेम कुरुस है जो करुणा व्यक्ति है उनके पास जाकर के प्रेम ना मिले तो कहां मिले और संगम जैसा संगम छे-छे महीने के उपसरग करके यदि वापिस जा रहा हो और छे महीने तक परमात्मा को उपसरग किये लेकिन परमात्मा की आखों में आशु नहीं आए लेकिन जब वापिस जा रहा था तो प्रभू की आखों में आशु आए दुख के नहीं दर्द के पीडा के नहीं गिलानी के नहीं करुणा के आसु आये के विचारे संगम का क्या होगा ये है प्रेव की बरकास्टा येा मदरबहु सुमि महणा ये के प्रवचनों के माद्यम से हमें सिल रहा हो art of loving तागत क्या है प्रेम की और कल्प सुत्र स्रेश्ट इसलिए है बार बार दोरा रहा हो क्योंकि आपके दिमाग में बैठ जाए कि संसार में जीने की कला सिखाने वाले गरंत अनेक है लेकिन प्रेम की कला सिखाने वाला एक मात्र गरंत कल्प सुत्र और छठे प्रवचन में गिनान के माध्यम से प्रेम की धारा वहाई एक अभिमानी व्यक्ति प्रभू के सरण में आता है और प्रभू का सिख्य बन जाता है दूसरा व्यक्ति प्रभू के सरण में आता है और प्रभू का सिख्य बन जाता है एक जी समझना, आपके भीतर जब तक प्रेम न हो, किसी व्यक्ति को आपके पास आने का मन नहीं होता, बराबर समझ लेगा, आज का समय बड़ा विप्रीज समय चल रहा है, बेटा घर में प्रवेस करता है, तो बाप निकल जाता है, और बाप घर में प्रवेस करता है, तो ब मन से नहीं रहते बराबर समझना जब तक आपके भीतर प्रेम की ताकात नहों तब तक दूसरे व्यक्ति को आपके पास आने का मन नहीं होगा हमने देखा है गुरु प्रेम को हम देख रहे हैं प्रतिदेन गुरुदेव, श्री कुलचंद, श्री स्वर्जी मनास साफ को, आप आए सुबे कभी साथ बजे साथ से साड़े आठ के बीच में आप देखिए, आपको लगेगा कि क्या है मिला लग जाता है क्यों लगता है गुरु भगमत अनेक है, आसपास में है दूर दराज में है, सभी जगा है लेकिन जहां प्रेम मिलता है आदमी खीचा चला आता है और गुरु प्रेम की परंपरा उन्होंने निभाई है गुरु प्रेम की परंपरा उन्होंने चलाई है सुबह साथ बजे से लगा कर आशाड़े आठ बजे तक प्रवचन का समय न हो जाए अनेकों लोग आते है कहां कहां से कोई 10 किलोमेटर दूर से कोई 20 किलोमेटर दूर से हम पूछते हैं क्यों आये है गुरु देव से पचकान देने के लिए आये है गुरु देव से वासकसेप लेने के लिए आये है गुर्देव इतना प्यार से पचकान देते हैं इतना प्यार से वासक्षेव देते हैं इतना प्रेम सभी मंतरित पानी पिलाते हैं कि हमारी तपस्चर्या बड़ी निर्विक नता से आगे बढ़ रही है और इसलिए दस किलोमेटर दूर से भी आद्वी भाग कर आता है पच्कान देने के लिए अभी कल ही मुझे साद्वी जी बगवन बता रहे थे कि सुभा सुभा का समय था साद्वी जी बगवन जिनाले में दर्सन कर रहे थे एक छोटी सी भाली का छे साथ या आट साल की ममी को कहती है कि मुझे किसी महराजी के पास पच्कान लेने के लिए जाना है ममी नहीं कहा कि ये साद्वी जी बगवन पच्कान तो सभी के एक ही होते उसमें कुछ फरक थोड़ी होता है जो वो देते हैं वो यही देंगे इनसे पच्कान ले लिजी आप स्कूल जाना है लेट हो रहा है निकल रहा है लेकिन वो बेटी जीत करती है कि मुझे गुरुदेव के पास जाकर ही पच्कान लेना है एक छे साल की, सात साल की या आन साल की बच्ची भी भाग कर क्यू आएगी क्योंकि उसको प्रेम मिलता है उसको वासल मिलता है उसको स्नेह मिलता है इसलिए दौड करके भाग करके गुरू के चरण में आते हैं और इसलिए मैं आपसे कहना चाता हूँ की ताकात बड़ी है, क्रोध की ताकात बड़ी है मैं गतना हो संसार में सबसे बड़ी ताकात यदि कोई है, तो प्रेम की ताकात है प्रेम से बड़ी ताकात संसार में कोई भी नहीं है बराबर समझ लेना आपको चाहिए कि लोग आपके समीप आए तो प्रेम की धारा जीवन में सुरू कर देना गुरु गवतम आये वो तो इंद्र भूती बन के आये थे और गुरु गवतम बना दिया अगरी भूती बन कर आये थे गुरु सुधर्म बना दिया ये ताकात प्रेम की है जब आये तब ये सोच कर आये थे स्वभी महराज कह रहे बराबर समझना आर्ट ओफ लविंग जीवन में जिसके प्रेम नहीं है उसका जीवन सुन्या है प्रेम बनाओ प्रेम को बढ़ाना सिखाए तो ये कल्पसुत्र महराज सिखाते है तो इसलिए मैं आपसे कहना चाहता हू बराबर समझना सात्वा प्रवचर जब आता है तो तेवीश तरितंकर प्रभू की बात आती है प्रभू आदिनाथ के जीवन में कैसे प्रेम की धारा थी कैसे प्रेम की पराकास्टा थी प्रभु पार्शुनात के जीवन में हम प्रति दिर मंदिर में जाकर के बोलते हैं कमढ़े धर्ने इंद्रेचा सोचितम कर्मकुर्वति प्रभुस्तुल्या मनोवृत्ति पार्शुनात स्रियस्त्वा पार्शुनात के भीतर भी प्रेम की ताकात क्या थी? कमट हो या धरनेद रहो दोनों के लिए एक समान विचार धारा दोनों के लिए प्रेम की भावना दोनों के लिए करुडा की भावना दोनों के लिए दया की भावना ये ताकाद कहां से आती है ये प्रेम से फ्रकेट होती है प्रभु पार्शुनात के जीवन को देखिए प्रभु नेमीनाज का जीवन एक पसु विलाप कर दे और खुद अपना रत परिवर्तित कर दे रत को मोड़ दे ये ताकात कहा से आए एक पसु विलाप कर दे और खुद का रत मोड़ दे ये ताकात कहा से आती है प्रेम की ताकात है प्रभु महवीर के जीवन को देखिए प्रभु आदिनाथ के जीवन को देखिए और इसलिए साथवे प्रवचन के माध्यम से बद्र बाहु स्वामी माराज रहे हमें प्रेम की कला सिखाई कि त्रेवीस तिर्थंकर प्रभु के जिवन को देखते जाओ और जिवन में प्रेम भरते जाओ और आठमा प्रवचन स्थविरावली कहा कि जिन सासन में प्रभू ने तो प्रेम की धारा बहाई है तो ठीक है लेकिन गुरु उने भी प्रेम की अध्भूत धारा बहाई है जब आप ये प्रवचन सुनेंगे तो आपको प्रतित होगा आपको ध्यान आएगा आपको पता चलेगा कि जिन सासन के लिए बलिदान देने वाले सादू संते और वैं तो गर्व के साथ और आनन्द के साथ कहता हूँ आनन के साथ मैं आप सब को बताना चाता हूँ कि 26 साल की परंपरा ये श्रमण और स्रमणी भगवंत न हो न तो ये परंपरा चलना नमुम्किन हो जाए कांखोल सब सुन लेना दान भले आप करते हो तपत्याग भले आप करते हो श्रावग भले आप वो श्रावी का भले आप वो चत्रवित श्री संग के बहु महत्त्व पुनन लोग हो आप लेकिन मैं आप से निश्चित तोर पर कहना चाता हूँ रवी महावीर के परंपरा यह 2600 साल से चल नहीं है यह परंपरा यह दिश्रमण और स्रमणी भगवन तो आप तक नहीं पहुच बाती यह हमें सुविकार करना ही पड़ेगा डेडी केसन जो समरपन सासन के लिए जान देने की तयारी सासन के लिए प्राण चोड़ने की तयारी सासन के लिए सब कुछ करने की तयारी सासन के लिए 인े अपना सब कुछ देने की तयारी ये स्थवीरावली की जो परंपरा है ये भद्रवाव स्वव्ही महाराज नहीं में सिखाया कि भाई समझ लेगा जिर सासन में प्रभू टो प्रेम से भरी हुए है लेकिन सासन के गुरू भी प्रेम से भरे हुए है एक एक गुरू के भीतर जाईए एक एक गुरू के जीवन को देखिए एक एक गुरू के जीवन को निहारिए एक एक आप जब चरीतर को सुनोगे आप पढ़ोगे तो आपको पता चलेगा कितने ओवकार गुरुओं के हमारे भीतर है हमारे प्रति है यदि ये गुरु न होते तो मैं सासर न मिलता ये संत न होते तो मैं सासर न मिलता ये हमारे स्रमनी भगवन पूजनिया न होती तो मैं सासर न मिलता करा से सासर प्राप्त होता इसलिए मैं आपसे कहना चाता हूँ कलपसुत्र सर्वस्रेष्ट गरंत है, सिर्मोर गरंत है, क्योंकि उसके भीतर ताकात है, प्रेम की कला सिखाने की आर्ट ओफ लविंग यदि सिखाने वाला कोई गरंत है, तो कलपसुत्र महा गरंत है, और आठो प्रवचन के माध्यम से एक ही चीज सिखाए जाएगी, जीवन में प्रेम को भर दो, जीवन में दया को भर दो, तो निश्चित्वर पर आपका जीवन अद्भुत बन जाएगा.